हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में बैचलर ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो क्या Eligibility Criteria है, ये हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके देखते हैं Eligibility Criteria क्या है और कौन-कौन से कॉलेज हैं जो कि ऑफर करते हैं। ये सारे टेन कॉलेजेस हैं जिससे आप जो है बीबीई कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं बैचलर ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स। अब ये पूरा कॉम्बिनेशन आपको फुलफिल करना है। पहली चीज़, कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ करनी है आपको। लिस्ट ए से, लिस्ट ए में सारी वो लैंग्वेज मेंशन है जो कि सेक्शन वन ए और सेक्शन वन बी में थी। अभी मैं आपको लिस्ट ए दिखा दूंगा। उसके बाद आपको मैथमेटिक्स चूज़ करना है और उसके बाद आपको सेक्शन थ्री यानी जनरल टेस्ट भी देना है। तो आप ये तीनों चीज़ें आपको जो है कंपलसरी है। अगर आप एक भी कॉम्बिनेशन फुलफिल नहीं करेंगे तो आप जो है मेरिट के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। ठीक है, तो लिस्ट ए से कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ कर लीजिए। मैथमेटिक्स और जनरल टेस्ट की प्रिपरेशन तो चैनल पर स्टार्ट हो गई। जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं वो आपको जो है कवर करा दिए जाएंगे। चलिए मैं आपको लिस्ट भी दिखा देता हूँ। तो ये कंप्लीट कॉम्बिनेशन आपको फुलफिल करना है। अगर आप एक भी कॉम्बिनेशन फुलफिल नहीं करेंगे तो आपको एडमिशन्स जो है नहीं दिया जाएगा। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ये देखिए लिस्ट ए, लिस्ट ए में आप कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ कर लीजिए। यहाँ पर लैंग्वेज दे रखी है हिंदी, इंग्लिश, अरेबिक, संस्कृत, पंजाबी, कश्मीरी, कोई सी भी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं, उर्दू, इसमें से कोई सी भी एक लैंग्वेज चूज़ करनी है। और उसके बाद आपको क्या, कौन सा मैथमेटिक्स आपको देना ही देना है और प्लस आपको जनरल टेस्ट भी देना है। ठीक है, तो ये कॉम्बिनेशन आप फुलफिल कर देंगे तो आप दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन्स के लिए इस प्रोग्राम में एलिजिबल हो जाएंगे। ठीक है, thank you.